नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए, इसमें एक बहुत ही easy मेथड बताऊँगा मैं आपको। अगर इस टाइप के क्वेश्चन दिए हुए हैं, देखिए ssc cgl में जनरली पूछे जाते हैं, या फिर सीएचएसएल में, या फिर ibps में, पीओ एग्जाम में, बैंकिंग एग्जाम में, rrb एग्जाम में, हर टाइप के जो एग्जाम होते हैं, जैसे आजकल कॉम्पिटेटिव, उसमें इस टाइप का क्वेश्चन आता है। आपको एक एन की वैल्यू दे देंगे, एक नंबर लिखा होगा और प्लस कुछ कॉम्प्लेक्स फॉर्म में लिखा होगा कि ये एक अंडर रूट दिया होगा, यहाँ पे स्क्वायर रूट भी हो सकता है, यहाँ पे क्यूब रूट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। और फिर आपसे पूछेंगे कि then, root n plus one by root n की क्या वैल्यू होगी, इसका आपको पूछना है, ठीक है। इसमें पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, फिर मैं बताता हूँ एक जनरल मेथड। देखिए इसमें एन की वैल्यू दी हुई है और root n plus square root n plus one by square root n की वैल्यू पूछी है। देखिए इसको कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं। एकदम एक रूल है इसमें कि अगर मान लीजिए जो भी वैल्यू आपको दी हुई है और जो भी पूछी है, अगर यहाँ पे स्क्वायर रूट पूछा है तो आप इसको बनाने की कोशिश क्या करेंगे, इसको स्क्वायर बनाने की कोशिश करेंगे, ताकि जब ये स्क्वायर बन जाए और फिर आप एन का रूट निकालेंगे तो डायरेक्टली आ जाए वो। अगर यहाँ पे मान लीजिए क्यूब रूट पूछा है कि cube root of n plus one by cube root of n की वैल्यू क्या होगी, तो आप इसको क्या बनाने की कोशिश करेंगे, जो वैल्यू दी हुई है उसको तब क्यूब बनाने की कोशिश करेंगे। लेकिन यहाँ पे हमारा क्या दिया हुआ है, यहाँ पे ये स्क्वायर रूट दिया हुआ है, तो हम ये कोशिश करेंगे कि एन को है जो उसको किसी तरह स्क्वायर बना दिया जाए। अब देखिए एन की वैल्यू क्या लिखी है, seven plus four root three लिखी है, ठीक है। इसको स्क्वायर बनाना है किसी भी तरह। अब देखिए इसको कैसे लिख सकते हैं, सेवन को आप लिख सकते हैं four plus three plus four root three. देखिए यहाँ पे रूट थ्री है, तो आप एक फॉर्मूला आपको याद होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B होता है। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें, सेवन को आप फोर लिख सकते हैं, इसको थ्री लिख सकते हैं और इसको four two four root three लिख सकते हैं। तो देखिए ये टू क्या है, ये टू का स्क्वायर है, ये फोर, ये थ्री क्या है, रूट थ्री का स्क्वायर है। और प्लस इसको कैसे लिख सकते हैं, four root three, two into two into root three. तो देखिए साफ साफ ये फॉर्म आ गई। देखिए फोर रूट थ्री से आप समझ सकते हैं ये टू ए बी है, तो two into two into root three. अब ये हो गया पूरा A square plus B square plus two A B, यानी कि एन को क्या लिख सकते हैं आप, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी ए यहाँ पे क्या है, ए है यहाँ पे टू, बी क्या है यहाँ पे रूट थ्री है और इसका होल स्क्वायर है। देखिए इसी की वैल्यू है A square plus B square plus two A B. अब हमने एन को यहाँ पे स्क्वायर के फॉर्म में ला दिया। अब जब एन को स्क्वायर के फॉर्म में ला दिया तो रूट एन क्या हो जाएगा, रूट एन क्या हो जाएगा, ये देखिए स्क्वायर है ये, तो ये रूट एन की वैल्यू डायरेक्टली आ गई टू प्लस रूट थ्री, क्योंकि ये स्क्वायर, ये एन की वैल्यू है टू प्लस रूट थ्री का होल स्क्वायर, तो अंडर रूट ऑफ यानी कि स्क्वायर रूट ऑफ एन का क्या होगा, टू प्लस रूट थ्री। अब आपको पूछा क्या है, वन बाई रूट एन की भी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, क्योंकि root n plus one by root n की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए वन बाई रूट एन कैसे निकालेंगे, one by two plus root three कर दीजिए। अब इसमें टू प्लस रूट थ्री है, इसको और ज्यादा सिंप्लीफाई कर लिए तो टू माइनस रूट थ्री हो गया ये, और ये टू माइनस रूट थ्री ऊपर नीचे आप मल्टीप्लाई कर दीजिए डायरेक्टली। बिल्कुल देखिए simplification के क्वेश्चन है ये। जनरली ऐसे क्वेश्चन में अगर कभी भी ये स्क्वायर रूट नीचे होगी तो आप उसका जो भी ऑपोजिट होगा उससे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करके उसको सिंप्लीफाई करिए। इसकी वैल्यू क्या आ गई, टू माइनस रूट थ्री, और ये क्या है, A plus B A minus B. A plus B A into A minus B का क्या फॉर्मूला होता है, देखिए A square minus B square का फॉर्मूला होता है A plus B into A minus B. तो ये डायरेक्टली क्या हो गया, A square minus B square हो गया। देखिए A plus B A minus B, तो ए स्क्वायर क्या है, यानी कि two square minus root three square, तो यानी कि इसकी वैल्यू क्या आ गई, टू माइनस रूट थ्री, और देखिए ये चार हो गया दो का स्क्वायर और माइनस थ्री, तो यानी कि two minus root three value आ गई। ठीक है, तो रूट एन अपने पास क्या आ गया, टू प्लस रूट थ्री, और वन बाई रूट एन की क्या वैल्यू आ गई, टू माइनस रूट थ्री। अब इनका सम पूछा है आपको, तो root n square root n plus one by square root n is equal to क्या होगा, इन दोनों को सम कर दीजिए तो रूट थ्री रूट थ्री कट जाएगा, फोर वैल्यू आ जाएगी डायरेक्टली। तो देखिए इसकी वैल्यू क्या आ गई, फोर आ गई। तो मतलब इसका मेथड सिंपल है, ये सबसे easy मेथड है ये। आपके पास जो भी नंबर दिया हो, जिस भी फॉर्म में दिया हो नंबर आपके पास, आप उसको ये देखिए कि पूछ क्या रहा है। अगर इसमें पूछ रहा है स्क्वायर रूट, जो भी नंबर दिया है, पहली बात तो पहले से ही कुछ रूट है या, या स्क्वायर रूट है या क्यूब रूट है, और उसमें आपका पूछ रहा है square root of n plus one by square root of n की वैल्यू पूछनी है। तो यहाँ पे स्क्वायर रूट है तो इसको स्क्वायर बनाने की कोशिश करिए, यहाँ पे क्यूब रूट है तो इसको क्यूब बनाने की कोशिश करिए। यहाँ पे अगर मान लीजिए रूट पूछा जाए, रूट की पावर फोर बना ये पूछा जाए तो, तो ये एक तरह से ये भी स्क्वायर के ही फॉर्म में आ जाएगा, उसका डबल स्क्वायर हो जाएगा ये। तो ये ऐसे टाइप के क्वेश्चन को देख के घबराइएगा नहीं, बिल्कुल सिंपल होते हैं। थोड़ा सा एक दो क्वेश्चन इसमें प्रैक्टिस कर लीजिए और बिल्कुल ये आसानी से हो सकते हैं। ये वाले क्वेश्चन तो बल्कि बहुत जल्दी हो सकते हैं, बहुत ही easy वे में हो सकते हैं। So thank you for listening. ये SSC CGL, IBPS और प्लस बैंकिंग एग्जाम्स के लिए काफी सारे ये क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है ये। मैं आपको सिंपल तरीके से समझाऊंगा, easy मेथड से करना। आप लोग इसको लाइक और शेयर जरूर करते रहिए, सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। Thank you for listening.